हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग, खैरियत से होंगे। अब जो भाई Ecr pasport रखने वाले भाई लोग थे, Ecr pasport उनका होता है, जो पढ़े लिखे नहीं होते वो लोग बनाते हैं। तो अभी गुड न्यूज़ ये है, सऊदी अरब के लिए Ecr pasport वालों के लिए इमिग्रेशन चालू हो चुका है। वैसे आपको पता हो चुका होगा कि ये बहुत टाइम पहले चालू हो गया था, लेकिन फिर भी आज भी आप अगर कोई एजेंट को जाके पूछते हैं वीज़ा और ये जो जितना भी चार्जेस होता है ये सारा मिला करके आपको एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार रुपया बताते हैं, ठीक है ना। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपको कितना चार्जेस लगेगा Ecr pasport रहने पर आप सऊदी अरब में डायरेक्ट सऊदी अरब पहुंच सकते हैं। पहले कैसा था आपको पता ही होगा, पहले पुशिंग में भेजा जाता था। पुशिंग किस तरह से, इंडिया से आपको दुबई भेज देंगे, फिर दुबई से जो है पुशिंग करके आपको सऊदी अरब भेज देंगे। तो पहले जो वीज़ा होता था दुबई यानी इंडिया से लगाते थे वीज़ा, तो यहाँ पर चिपक जाता था, लेकिन आपको दुबई का भी एक वीज़ा लगता था, जो जो ट्रांजिट वीज़ा या टूरिस्ट वीज़ा लगाते थे। यहाँ से दुबई भेज दिए, दुबई में आपको दो घंटे तीन घंटे या एक दिन रुकना पड़ता था, उसके बाद सीधा आपको सऊदी भेजते थे, ठीक है ना। अभी ऐसा नहीं है, आप डायरेक्ट सऊदी अरब जा सकते हैं कम से कम पैसों में। अभी देखो जो पीसीसी का जो चल रहा है, पीसीसी तो आपको पहले से ही करा के रखना पड़ेगा। और वीज़ा का जहां तक बात करूं मैं, वीज़ा भी आपको ही लेना चाहिए, ठीक है। वीज़ा आपके पास होना चाहिए, बिना यानी वीज़े के साथ नहीं बता रहा हूं मैं, बिना वीज़े का चार्जेस बता रहा हूं। मेडिकल भी आपको ही करना होता है, ठीक है ना। सिर्फ मैं चार्जेस बताने वाला हूँ टिकट के, इमिग्रेशन के और आपके मुफा जो निकाल के देते हैं उसके कितना चार्जेस लगने वाले हैं। तो दोस्तों पीसीसी आपको पता नहीं अभी इस टाइम कितना लग रहा है, आप लोग बताओ कमेंट करके, क्योंकि अभी पहले के जैसा तो नहीं है। पीसीसी करना तो आसान हो गया, पीसीसी वो भी ज़रूरी है अभी सऊदी अरब के लिए, बिना पीसीसी के तो आपको वीज़ा लगेगा ही नहीं, ठीक है। तो दोस्तों मेडिकल का जो है ना छः हज़ार रुपया मान लो, छः हज़ार रुपया आपको मेडिकल में लग रहा है। गम का करो या नॉर्मल तो कम ही लगता है, लेकिन गम का जो है छः हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार तो लगेगा या साढ़े छः हज़ार लगेगा, ठीक है। मुफा नंबर का आपको तीन हज़ार रुपया लगेगा, दो हज़ार तीन हज़ार रुपया लगेगा, ठीक है ना। कितना हो गया, छः और तीन कितना, नौ हज़ार हो गया। अब ये नौ हज़ार हो गया, बाकी का आपका रहता है इमिग्रेशन का पैसा, इमिग्रेशन का इसका कितना लगेगा, बहुत से बहुत इमिग्रेशन और टिकट का पैसा बहुत से बहुत पैंतीस से चालीस हज़ार रुपया लगेगा। कितना हो गया, चाल यानी चालीस हज़ार ये, नौ हज़ार वो, एक कम पचास हज़ार, ठीक है ना, एक कम पचास हज़ार ये, और पीसीसी का लगभग समझो हज़ार रुपया पकड़ लो तो पचास हज़ार हो गया। और और क्या है, और कुछ नहीं है यहाँ पर, ठीक है ना। <laughs> इतना ही चार्जेस लगने वाला है आपको। वीज़ा का अगर आपको बीस हज़ार देना पड़ रहा है तो कितना, पचास साठ सत्तर हज़ार रुपया आपको लगेगा। तो आप एक लाख बीस हज़ार क्यों दे रहे हो, किस बात का एक लाख बीस हज़ार रुपया आप दे रहे हो। देखो कुछ लोग इस तरह से गेम खेलते हैं यहाँ पे, कि वीज़ा का आपके पास से बहुत ज़्यादा पैसा ले लेते हैं। वीज़ा का पैसा भी ले लेंगे, यानी कि बीस हज़ार रुपये की जगह पचास हज़ार रुपये वीज़ा का लेंगे। उसके अलावा ये जो emigration वगैरह होता है इसमें भी आपको ज़्यादा पैसा निकाल लेंगे, क्योंकि ये एक बंदे का काम नहीं होता है। कुछ एजेंट होता है जो कि बाहर घूमता रहता है, बंदों को पकड़ता रहता है, वो वीज़ा का काम करवाता है, और जो काम करने वाले हैं वो और रहते हैं जिसके पास वीज़ा आता है। तो ये दो तीन बंदे मिलके जो है ना आपके पास से अच्छा खासा पैसे ले लेंगे और ये लोग जो है दस दस हज़ार या पाँच पाँच हज़ार जितना भी आता है वो बांट लेते हैं, ठीक है ना। तो आपके पास वीज़ा है, आपका अगर कोई दोस्त भेज रहा है तो कम से कम पैसों में आपका काम हो सकता है। आप सिर्फ आपका दिमाग इस्तेमाल करिएगा और अपना काम खुद करवाइए, या कोई जानकारी जो जिसको होती है, जो सऊदी रिटर्न वगैरह जो होते हैं उनके थ्रू काम करवाइएगा, आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। लगभग भाई लगभग लगभग अभी आपको वीज़ा के साथ साथ साठ से पैंसठ हज़ार रुपया ही लगेगा जिसके पास ecr pasport है। एक लाख बीस हज़ार देने का बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस वीज़ा आपके पास होना चाहिए। अगर वीज़ा आपके पास नहीं होता है तो आपको फिर भैया जितना पैसा लगाना चाहोगे उतना पैसा तो लगाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। होप कि आपको ये अपडेट अच्छा लगा होगा। मेरे को तो बहुत खुशी हुआ, क्योंकि जो ecr pasport रखते हैं वो बहुत परेशान होते हैं, भाई साहब अभी हम कैसे कराएं, क्योंकि वो ऑलरेडी तो पढ़े लिखे होते नहीं है। कुछ ऐसे भी लोग हैं जो पढ़े लिखे होकर के भी जो है ना अनपढ़ वाला पासपोर्ट बना लेते हैं, और अनपढ़ वाला पासपोर्ट बनाते हैं, जब सऊदी अरब पहुंच जाते हैं वहां जाने के बाद ये सोचते हैं कि भैया हमको E C R passport E C N R passport बनाना है, वो कैसे बनाना है। उसके लिए आपको तीन साल रुकना पड़ेगा सऊदी अरब, तीन साल नहीं हज़ार दिन कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है ना। हज़ार दिन कंप्लीट हो जाएंगे तो आप रिन्यूअल करा सकते हैं। रिन्यूअल कराने से पहले भी आपका जो पासपोर्ट का वैलिडिटी होता है एक्सपायर का, वो छः महीना ही होना, छः महीना बाकी होना चाहिए, तब जा कर के आप करा सकते हैं। उससे पहले कराना है तो या तो आपका पासपोर्ट डैमेज होना चाहिए या तो आपका पासपोर्ट लॉस्ट गुम गया, यानी कि गुमा हुआ होना चाहिए, तभी आप जो है ecnr pasport बना सकते हैं। होप आपको ये अपडेट अच्छा लगा होगा। ecr pasport वाले अब सऊदी अरब बिना टेंशन के जा सकते हैं भाई लोग। इस वीडियो को शेयर करो, कमेंट करो, और जो भी ecr pasport रखने वाले भाई ये कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर किसी के पास वीज़ा भी अगर मौजूद है तो आप मेरे को बता सकते हैं, क्योंकि दो तीन मेरे पास गरीब बंदे हैं, उन लोगों को मैं भेजना चाहता हूं सऊदी अरब। भाई वीज़ा भेज दो, मैं सीधा ले जाऊंगा, उनका सिर्फ ऑफिस से काम कराऊंगा, उनसे कोई मेरे को पैसा वैसे की ज़रूरत नहीं है। वो लोग पहुंच जाएं सऊदी अरब, काम करें तो बहुत अच्छा लगेगा मेरे को, क्योंकि फ़िलहाल भाई वो लोगों को रहने के लिए सही तरीके से घर भी नहीं है, ठीक है। कोई भी गरीब आदमी का हेल्प करेंगे तो अपने को अच्छा रहेगा। होप आप ये वीडियो शेयर करेंगे, अगर आपके पास वीज़ा है तो आप लोग मेरे को बताएंगे। जो सऊदी अरब से ये देख रहे हैं, सऊदी अरब, कुवैत, कतर, जहाँ पर भी आप है, वीज़े आपके पास है तो आप मेरे को बताइएगा। दो तीन वीज़े चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं चाहिए, ठीक है ना। कोई मैं एजेंट का काम करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ आपको, ठीक है। बस वीज़े चाहिए, ड्राइवर का, हाउस ड्राइवर के वीज़े ही चाहिए, बाकी का लेबर वगैरह के नहीं। हाउस ड्राइवर में ही जाना चाहते हैं बंदे, ठीक है ना भाई लोग। मिलते हैं आपके साथ ऐसा ही कोई अच्छा वाला बिग अपडेट लेकर के सऊदी अरब, Saudi Arabia के बारे में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट करना नको भूलो और वीडियो को शेयर करना भी। चलिए, मा सलामा, अल्लाह हाफिज़।